अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद मोइन information all चैनल से। आज मैं वीडियो बना रहा हूं गार्नेट पत्थर के बारे में। गार्नेट पत्थर के बारे में मैं आपको बताऊंगा इसको कौन से अफराद पहन सकते हैं, इसके फ़ायदे क्या हैं और हमारी बॉडी के ऊपर, हमारे जिस्म के ऊपर इसके क्या असरात होते हैं, ये मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। हम शुरू करते हैं वीडियो अपनी। गार्नेट पत्थर दुनिया के बेशतर ममालिक में पाया जाता है और इसको हम उर्दू में अक्सर tamra yaqoot कहते हैं, tamra yaqoot के नाम से ही मशहूर है। अच्छा, जहाँ जिन ममालिक से ये निकाला जाता है इनमें सर फहरिस्त हैं चाइना, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया। ये ज़्यादातर गहरे लाल रंग में पाया जाता है और इसके अलावा भी इसके मुख्तलिफ़ रंग होते हैं जिसमें गहरा पीला, ऑरेंज और हरा रंग शामिल है, लेकिन ये ज़्यादातर गहरे लाल रंग में पाया जाता है और गहरा जो लाल बिल्कुल जो कलेजी कलर कहते हैं इस उसकी वजह से ये पहचाना जाता है और यही इसकी पहचान है। और अक्सर लोग, मैं जो वीडियो बनाने का मकसद है गार्नेट के बारे में, वो उसकी वजह यह है कि अक्सर लोग इसे याकूत की दूसरी शक्ल कहते हैं। मतलब अगर हम कीमत के हिसाब से देखें तो ये याकूत से बहुत कम पैसों में हमें बआसानी हर जगह से मिल जाता है। अगर हम याकूत पत्थर की बात करें तो वो natural stone जो कहते हैं वो मिलना मुश्किल होता है, लेकिन tamra yaqoot हमें बआसानी मिल जाता है। तो अक्सर लोग ये कहते हैं कि अगर आप याकूत नहीं ले पा रहे तो आप tamra yaqoot पहन लें, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसका सिर्फ नाम है tamra yaqoot, इसका याकूत पत्थर से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये जो हम याकूत जिसको बोलते हैं रूबी, वो कोरंडम फैमिली से है, जबकि ये कोरंडम फैमिली से नहीं है, इसकी एक बिल्कुल अलग फैमिली है। ये बिल्कुल याकूत के बरक्स है। तो अगर आप ये समझ के आप गार्नेट पहन रहे हैं कि हम हमें ये याकूत वाला ही असर करेगा या याकूत में जो ख़वास होते हैं वही ये देगा, तो ये आपकी गलत फहमी है। तो tamra yaqoot और याकूत रूबी ये दोनों बिल्कुल अलग पत्थर हैं। अगर हम इसकी कीमत की बात करें तो ये पत्थर बहुत हमें मुनासिब कीमत में और हर जगह से बआसानी मिल जाता है, जबकि याकूत पत्थर को लेना हमारे लिए परचेज़ करना बिल्कुल नेचुरल पत्थर थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। अच्छा, अब हम बात करते हैं कि ये मुवाफ़िक पत्थर कौन से स्टार वालों के लिए हैं। जैसा कि मैं बताता हूँ स्टार के हिसाब से पत्थर, तो ये स्कॉर्पियो और टॉरस स्टार वालों का बर्थ स्टोन समझा जाता है, ठीक है। लेकिन मेरे मुताबिक इसको हर शख्स पहन सकता है और इसके जो फ़ायदे हैं उस वो हासिल कर सकता है। इसके फ़ायदे मैं आपको बता दूं। गार्नेट पत्थर के अगर हम ज़्यादा फ़ायदे देखें तो ये पत्थर शैतानी ख़यालात से दूर करता है, आपके अंदर ख़ुद एतमादी लाता है, आपके दिमाग से बुरे ख़यालात को दूर करता है, आपके माली हालात को बेहतर करने के लिए बहुत मुफीद पत्थर है ये। शैतानी हादसात से आपको बचाता है। शैतानी हादसात का मतलब है कि कोई बिला वजह में जैसे कोई मुसीबत आ जाती है, कोई हादसा हो जाता है, तो ये हमें उससे बचा के रखता है।
अच्छा, इसके अलावा मैंने वीडियो में आपको दिखाया हुआ है, मेरे पास ये गार्नेट और दूसरी तरफ याकूत है। ये दोनों पत्थर मैंने इसलिए आपको दिखाए कि आप आप लोग इन दोनों में फ़र्क समझ सकें, फ़र्क आपको इस वीडियो में नज़र आ जाएगा। अच्छा, अगर आप ये पत्थर लेना चाहते हैं या मुझसे बात करना चाहते हैं तो मेरा नंबर है, कमेंट सेक्शन में मेरा नंबर मिल जाएगा, वीडियो में मेरा नंबर होगा, तो आप मुझसे व्हाट्सएप पे या कॉल करके मालूम कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत जल्द इंशाल्लाह दूसरे पत्थर के बारे में मैं आपको बताऊंगा। और वीडियो बनाने में थोड़ी सी देर हो जाती है कुछ मसरूफ़ियात की वजह से इंशाल्लाह, लेकिन अगली वीडियो में बहुत जल्द आपके लिए लेके आऊँगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।